हेलो बच्चों स्वागत करता हूँ आप सबको तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं exercise 4.3 का प्रस्ण है उनको discuss कर रहे हैं 4.3 का ठीक है तो इसमें question number 4 तक हमने discuss कर लिया था यह question number 5 है question number 5 को देखिए आरिफुल की मा की आयू उसकी बहन रेहना की आयू की 4 गुना है रेहना आरिफुल से 4 वर्ष छोटी है अगर आरिफुल की मा की आयू 32 वर्ष है तो आरिफुल और रेहना दोनों की आयू कितनी होगी देखिए इस प्रकार के प्रस्टन को आपको एक बार पढ़ने से नहीं होगा 2-3 भर आपको पढ़ना पढ़ेगा चार गुना भी है और चार बर्स छोटे भी है अगर आरिफुल की मा की आयो 32 बर्स है तो आरिफुल और रहना दोनों की आयो कितनी होगी तो इसको हम कैसे समझाएंगे मान लो हम क्या करेंगे मान लो आरिफुल की आयो X बर्स है तो क्या है आरिफुल की मा की आयो आरिफुल की आयो एक्स बर्स है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा रहना की आयो क्या हो जाएगा आपको देखें यहाँ पर रहना आरिफुल से चार बर्स छोटी है बोला है रहना जो है आरिफुल से चार बर्स छोटा है अगर हमने आरिफु आरिफल की मा की i.o से चार गुना है तो चार गुने रहना की i.o एक्वेल टो आरिफल की मा की i.o Алगी मा गैं मुझे तो इस में उठाया तो आरिफल की मा की आयो बरबर क्या है 4 गुने रेहना की आयो क्योंकि यहाँ पर 4 गुना है बुला गया तो इस प्रकार से अब यहाँ पर रेहना का आयो लिख देते हैं यहाँ पर अरिफुल की मा की आयो लिख देते हैं तो हमारा अरिफुल की मा की आयो कितना है 32 साल है तो इसको लिखेंगे तो हमारा equation बन जाएगा देखें इस प्रकार से आपका equation बन जाएगा क्या बन गया इस 16 को इदर लिक्या आना है तो क्या आजाएगा 4X इक्वेल टू इधर में 4X रहे गया और 16 माइनस था इधर आके प्लस हो गया 32 प्लस 16 हो गया दोनों को प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा 48 आ जाएगा तो 4X बराबर 48 हो गया अब X कमान हमको निकालना है ठीके 4 को इधर आकर डिवाइड हो जाएगा X कमान निकलने के लिए हम क्या करेंगे X कमान निकलने के लिए जो 4 था इससे 48 को divide कर देंगे यहाँ पर divide कर देंगे तो 4 का table में 4 1 जब 4 4 12 जब 48 12 टाइम गिया 12 टाइम तो X कमान कितना आ गया X कमान आ गया 12 यानि कि आरिफूल की आयू हमको मिल चुका है ठीके ना तो आरिफूल और रहना दोनों का आयू निकलना है हमको आरिफूल का आयू निकल चुका है आरिफूल का आयू कितना हो गया 12 वर्स हो गया ठीके आरिफुल का आयू उसके बाद रेहना का आयू क्या हो गया आरिफुल की आयू 12 वर्स हो गया उसी प्रकार से रेहना का वर्स क्या हो जाएगा X 12 में 4 गठा दीजिए ठीके 12 में 4 गठा दीजिए तो 8 आ जाएगा रेहना की आयू कितना आ जाएगा रहना की i.o. बराबर x में 4 गटाओ ना, कि या पे है ना, रहना का i.o. बराबर x गटाओ 4, तो 12 में 4 गटाओ देंगे 8 बर्सी इसका हो गया, ठीके, तो अरिफुल और रहना का दोनों का i.o. हमने यहाँ पे निकाला, ठीके बच्चों, यह समझ में आया होगा, आसा करता इसके बाद हम next प्रस्न को देखेंगे next प्रस्न है यह आप देखिए दियांचे देखिए next प्रस्न है हमारे पास में अनुपस, राहूल और जहरूल की आयू का योग 22 बर्च है कितना कौन-कौन है? तीन है, एक तो है अनुपस है एक राहूल है और एक जहरूल है तेनो की आयू का योग 22 बर्च है अनुपस, राहूल से एक बर्च छोटा है जहरूल राहूल से दो बर्च बड़ा है अनुपस, राहूल और जहरूल तीनो की आयूग याद करें देखिए कुछ condition दिया होता है तो उसको आपको समझ के समिकरण बनाना होता है equation बनाना होता है तो equation बन जाएगा तो हमारा solve भी हो जाएगा उसका समाधान भी आ जाएगा तो पहले देखते हैं अनुपस राहूल से एक बर्ष छोटा है और जाहिरूल राहूल से दो बर्ष बड़ा है तो हम क्या करेंगे मान लो राहूल का मान लेंगे मान लो राहूल के आयो एक्स है राहूल के आयो के एक्स ले लिया एक्स लेने के साथ साथ क्या हो गया अनुपस राहूल से एक बर्ष छोटा है तो अनुपस का आयो क्या हो जाएगा पहले जहरूल का लेंगे फिर अनुपस लेंगे जहरूल क्या है राहूल से दो बर्ष बढ़ा है तो राहूल का जो आयू था एक्स था उसमें दो जोड़ देंगे तो जहरूल का आयू हो जाएगा जहरूल का आयू के लिए हमने क्या क्या, x में 2 जोड दिया, अब अनुपस के आयू में क्या करना है, राहूल से 1 बर्स छोटा है, तो x में 1 घटा देंगे, ठीके, अनुपस के आयू, x-1, क्यों, क्योंकि राहूल से 1 बर्स छोटा है, राहूल को हमने x बोला है, तो अनुप इसको हम क्या करेंगे सब को जोड़ेंगे पहले x को जोड़ा फिर x-1 को जोड़ा तो बराबर कितना आया बाइस आ गया तो अब क्या करें यहां पर कितना ठोए x है? 3x है देख रहा है आपको 1, 2, 3, 3 तो को प्लस करेंगे तो 3x हो जाएगा, कितना हो जाएगा? 3x हो गया, प्लस 1, प्लस 1 केसे? यह 2 था, 2 में 1 माइनस कर दिया तो कितना आ जाएगा? 1 आ गया, तो 3x प्लस 1 इक्विल तो 22, अब यह 1 को इतर लेके आएगे, 1 को इतर लेके आएगे, तो क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा, 22-1 इसको एंसर करेंगे, तो x का इक्विल तो 21 आ गया, ओके? 3x बराबर 21 आ गया, अब x का माण आद आपको निकाल ला है, x का माण मतलग 21 को 3 से भाग कर देंगे, 21 को 3 से भाग कर देंगे, एकट गया, बरबाबा की बरभावऔ 7 साथ है , आ लगल निकाल यहेँ जैरुल का वर्स क्या होगा ? एकस में 2 मरना मतलब क्या है ?9 बरभावऌ के न trainees psychology ? कितने हो गया ? 9 बरस होगया ? जैरुल की यूदि कि एकस में 2 जोडना है ? एक्स बराबर साथ है, एक्स के जगा में साथ लिखा, प्लस दो कर दिया, नो हो गया, उसी प्रकार से, अब हमारे पास किसका निकालना है, अनुपर्स का निकालना है, राहुल से एक गटा देना है, राहुल के पास, राहुल जितना बर्स का है, राहुल एक्स बर्स का है, मत आपका जो एंसर था करेक्ट हो गया तीने को जोड़ दिने से कितना हो जाएगा 22 हो जाएगा ठीक है आसा करता हूं बच्चों यह आपको प्रस्ण समझ में आया होगा ठीक है यहां पर हमने दो प्रस्ण को डिसकेस किया और यह आपने कॉपी में लिख लेंगे जो भी दिक् कमें लिखे उसको हम समधान करके आपको बताएंगे ठीक है तो अभी के लिए इतना ही थेंकी पर वाचिंग गड़ ब्लेश यू